दोस्तों, सोशल मीडिया किसी को भी रातों रात चमका सकता है, स्टार बना सकता है। इसका एक जीता जागता उदाहरण अभी हाल ही के दिनों में ranu mondal जी हैं। इनकी कहानी बहुत ही अद्भुत और बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अभी जुलाई 2019 का महीना जो कि अभी बीत गया है, इसमें इसी की बात है कि ranu mondal जी कलकत्ता के रेलवे स्टेशन पे एक गाना गा रही थी, प्यार का नगमा है, जिसे लता मंगेशकर जी ने गाया है। लेकिन इनकी आवाज़ इतनी सुरीली थी कि लोग इनके गाने से बहुत ज़्यादा प्रभावित हो रहे थे। उसी गाने को जो सुन करके एक यात्री थे वहाँ पर जो इनका गाना सुन रहे थे, उनका नाम था अतीन्द्र चक्रवर्ती। उन्होंने इनके गाने को देख करके, सुन करके बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए और उन्होंने अपने फ़ोन से इनके गाने को रिकॉर्ड करके अपने फेसबुक प्रोफाइल पे शेयर किया और उनके पास एक ग्रुप से भी वो जुड़े हुए थे, उस ग्रुप पर भी उन्होंने इस गाने को शेयर किया। और जैसे ही उन्होंने इस गाने को शेयर किया तो उसमें जो जुड़े हुए और लोग थे उन्होंने भी जब इस गाने को देखा और सुना तो उनको भी ये गाना बहुत पसंद आया और उन्होंने भी इस गाने को और ज़्यादा लोगों तक शेयर किया। यह दोनों ये नहीं जानते थे कि यह दो, ये जो, अ, हमारे अतीन्द्र चक्रवर्ती जी थे वो वीडियो बना रहे थे और जो ranu mondal जी हैं यह नहीं जानती थी कि यह गाना जो इनके जीवन की तकदीर को बदल देगा, आज ही से इनका जीवन एकदम बदल जाएगा। ग्रुप में लोगों ने भी इतना ज़्यादा इस गाने को शेयर किया कि इस तरह से करोड़ों लोगों तक यह गाना पहुंचा और पूरा का पूरा देश इनकी आवाज़ का दीवाना हो गया। यह viral video Bollywood star Himesh Reshammiya ji तक पहुंचा और उन्होंने ranu जी को मुंबई गाना गाने के लिए बुलाया और उन्होंने अपनी film happy Hardy and Heer 2019 में गाना गाने का ऑफ़र दिया। तो ranu जी ने तुरंत इस ऑफ़र को स्वीकार कर लिया और इस गाने के लिए himesh reshammiya जी ने उनको 7 लाख रुपए देने का प्रस्ताव किया। मगर ranu जी ने, चूँकि उनका पहला यह गाना था एक बड़े मतलब प्लेटफॉर्म पे, तो उन्होंने पैसा लेने से मना कर दिया, लेकिन himesh reshammiya जी ने पैसा उनको ज़बरदस्ती दिया। इनकी जो पिछली जो हिस्ट्री है दोस्तों, यहाँ तक तो इस मतलब इतना फेमस होने तक तो अच्छा था, लेकिन इनकी जो पिछली हिस्ट्री थी दोस्तों वो बहुत ही दर्दनाक और बहुत ही संघर्षों भरी हुई है। इनकी जो पिछली कहानी है वो ranu जी बताती हैं कि ये रानाघाट में अपनी माँ के साथ रहती थीं। इनका बचपन बहुत ही कष्टकारी था। उस बचपन में ही इनकी माता जी का देहांत हो गया और इनकी ज़िंदगी और कष्टकारी हो गई। कुछ समय बाद इनकी शादी हुई बबलू मॉडल जी से हुई, शादी इनकी हुई और शादी के बाद पति जो उनके थे बबलू मॉडल जी, वह बम्बई चले गए और वहाँ पर काम की तलाश करने के लिए, लेकिन उनको सफलता नहीं मिली और कुछ समय बाद वो वापस कलकत्ता चले आए। पति कुछ समय तक तो इनका साथ रहा पति के साथ, लेकिन फिर पति की तबीयत ख़राब होने से उनकी मृत्यु हो गई और इनकी स्थिति और बद से बदतर होती चली गई। इन्होंने अपने जीवन को जीने के लिए स्टेशन पर गाना गाना शुरू किया, क्योंकि इनकी इनका गला बहुत अच्छा था, गाना बहुत अच्छा गाती थी। ये लता मंगेशकर जी की बहुत बड़ी फ़ैन हैं। उन्हीं के गाना को ये गा करके लोगों का मनोरंजन करती थीं और उसी से जो पैसा मिलता था उसी से अपना भरण पोषण करती थीं। यह गुजारा चलता चलता काफ़ी दिनों तक चला और उसके बाद फिर अतीन चक्रवर्ती जी से इनकी मुलाकात हुई और उसके आगे की तो आप कहानी जानते ही हैं। जो हमारी ranu मंडल जी हैं, इनकी उम्र लगभग उनसठ साल है। उनसठ साल तक उन्होंने जीवन में बहुत ज़्यादा संघर्ष किया और इस उनसठ साल के बाद ही उनके जीवन में एक खुशी का पल आया है। हम अतीन चक्रवर्ती जी जो हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं कि उन्होंने एक ज़मीन से जुड़ी हुई महिला को आसमान पर पहुंचा दिया और उनकी तकदीर को बदल दिया। अपना भी तकदीर उन्होंने बदल लिया और लोगों के सामने आए, लोगों ने उनको जानने लगे। इनका जो ranu मंडल जी हैं, उनका जन्म कृष्णा नगर नादिया पश्चिम बंगाल में हुआ है। ये धर्म से ईसाई हैं और उनकी लंबाई पाँच फुट तीन इंच है। इनका पहला गाना जो himesh reshammiya की जो आने वाली फिल्म है उसमें उन्होंने पहला गाना गाया है तेरी मेरी कहानी। भारत सरकार भी इनको पुरस्कार देने जा रही है। तो ये एक छोटी सी कहानी है ranu मंडल जी की। मुझे उम्मीद है कि आपको यह पूरी कहानी सुन करके, पूरी जानकारी पा करके आपको अच्छा लगा होगा, क्योंकि इनके पति का नाम और इनकी जो बायोग्राफी है पूरा एक वीडियो में कहीं बहुत कम जगह पर समाप्त किया गया है, इसीलिए मैंने इस पूरे वीडियो में इन सारी सूचनाओं को मैंने समाप्त किया है। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर तो करिएगा ही करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि इसी तरह की इंटरेस्टिंग और महत्वपूर्ण वीडियो जो कि बहुत ही प्रेरणादायक हैं वो इस चैनल पर अपलोड होती रहती हैं, जिनकी सूचना आपको तत्काल मिल जाएगी और आप उन वीडियोज़ को सबसे पहले देख पाएंगे। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक अपना बहुत बहुत ख्याल रखें। जय हिंद दोस्तों।